दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले कि वो कौन से plugins हैं जो कि आपके साइट पे कम से कम इंस्टॉल्ड होने ही चाहिए। अब मैंने सोचा कि यार कौन से ऐसे plugins होते हैं जो कि एकदम मस्ट है, मस्ट है किसी भी साइट के लिए। लेकिन अब मैंने सोचा कि यार अब कैसे आप लोग को मैं बताऊं कि हाँ ये सब चीज़ ज़रूरी है। मैंने सोचा कि अगर आपको प्रूफ करना है तो मुझे ऐसे प्रूफ करना होगा कि मैं आपको खुद ही ले चलूंगा कि देखो मैंने खुद इन्हें इंस्टॉल करा हुआ है। अब कोई भी चीज़ अगर मैं आपको गलत बता रहा हूँ तो मैं खुद तो उसको अप्लाई नहीं करूँगा अपने आप पे। तो सीधा मैं आज आपको अपने डैशबोर्ड में लेके जाऊंगा wordpress के, आपको दिखाऊंगा कौन से कौन से plugins मैंने इंस्टॉल कर रखे हैं एंड हर किसी का क्या-क्या रोल है। सो, ये वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं। लेकिन एक चीज़ जो मैं नोटिस कर रहा हूँ आजकल कि यार आप लोग वीडियोस देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। देखो सब्सक्राइब करने से कुछ नुकसान नहीं है, देखो आपके सामने बस वीडियो आ जाएगी, आपको नहीं देखना देखना आपकी मर्जी है, तो ज़्यादा कुछ बिगड़ आपका रहा नहीं है। आ, बाकी पसंद आ रहा है तो वीडियो लाइक कर देना। एंड अब चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो दोस्तों हम आ, जैसा आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं हमारे wordpress डैशबोर्ड पे। हाँ मैंने बहुत टाइम से लॉगिन नहीं करा है तो इसलिए आपको यहाँ पे दिखा रहा है wordpress इंस्टॉल करना है, आपको भी अपडेट करना चाहिए। और एक और क्या प्रॉब्लम आ गई है कि मेरा ना डीबी का कुछ इशू हो गया है। सो I think top पे कहीं तो लिखा, ये देख रहे हो यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है कि यार elegant theme subscription has expired, वो मैं चेक करता हूँ। और हाँ ये भी एक दिक्कत है, आ, आप लोगों को किसी को पता है ये क्या होता है मेरे को बताओ यार, बहुत टाइम से इसे पड़ा हुआ है मेरे साइट पे, समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। सो, इसके बारे में अगर आप में से किसी को आता है तो मुझे कमेंट्स में बताओ यार, इंस्टा पे डीएम करो। एंड लेकिन अब जो मेन टॉपिक है वीडियो का वो करते हैं, हम चलते हैं हमारे plugins वाले सेक्शन में। तो दोस्तों आप देख सकते हो हम अपने plugins वाले सेक्शन में आ चुके हैं एंड आप देख सकते हो इससे कम तो आपको नहीं ही मिलेगा कहीं पे भी, इससे कम आपको कहीं भी plugins किसी भी डैशबोर्ड में नहीं दिख सकते हैं। बहुत कम मैं रखता हूँ क्योंकि अगेन इस वाले वीडियो में हमने बात करी थी कि कैसे ज़्यादा plugin से आपके साइट पे लोड पड़ता है आपकी साइट की स्पीड कम हो जाती है। सो, ये वाली वीडियो देख लेना एक्चुअली, इससे इसमें हमने पूरा बताया है कैसे आप अपनी साइट की स्पीड को बढ़ा सकते हैं, ग्यारह तरीके बताएं। सो, एक बार देख लेना। तो उसी का एक पॉइंट था कि आपको ना कम से कम plugins अपने साइट पे इंस्टॉल करने हैं, ऐसे ही plugin करने इंस्टॉल जिनकी आपको ज़रूरत है, ठीक है। तो सबसे पहला है हमारा flexible SSL for Cloudflare. अब आप जैसे देख रहे होगे यहाँ पे एक पैडलॉक बना हुआ है, यानी कि जो मेरी साइट है उसका एसएसएल सर्टिफिकेट इनेबल्ड है। इसका क्या मतलब है कि मेरी साइट अब एचटीटीपी नहीं है, एचटीटीपीएस है। सो वो लेने के लिए मैंने क्लाउडफ्लेयर का इस्तेमाल किया। क्लाउडफ्लेयर आपको फ्री में एसएसएल सर्टिफिकेट प्रोवाइड करता है। सो उसी के लिए जो है मुझे ये flexible SSL for Cloudflare install करना पड़ा अपने wordpress डैशबोर्ड में। तो उसके थ्रू कुछ होता है, अब मेरे को उतना डीप में नहीं पता, लेकिन हाँ उसके लिए थी।
दूसरा प्लगइन यहाँ पर है जेट पैक। अब जेट पैक जो है, मैं मतलब उसके बहुत सारे अलग अलग फीचर्स है, वो आपके साइट का बैकअप में हेल्प करता है, लेकिन बेसिकली मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ अपने साइट के एनालिटिक्स चेक करने के लिए। गूगल एनालिटिक्स भी आप कर सकते हो, लेकिन मुझे उतना कुछ, उतना डीप में नहीं चाहिए नॉलेज, क्योंकि अभी मैं इसको ब्लॉगिंग पर्पस के लिए नहीं, इसको मैं अपने बस क्लाइंट्स को दिखाने के लिए कि देखो ये मेरी साइट है, एंड तो मैं उसको ब्लॉगिंग के लिए अभी तो इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, तो इसलिए जेट पैक मुझे काइंड ऑफ ओवरव्यू दे देता है। आगे बढ़ते हैं, तो मैं बेसिकली यस जेट पैक को मैं ओवरव्यू के लिए थोड़ा सा एनालिटिक्स जानने के लिए यूज़ करता हूँ। अगला प्लगइन है रियली सिंपल एसएसएल। अब ये ज़रूरी नहीं आप भी इंस्टॉल करो, ये मैंने क्यों लिया क्योंकि क्या हो रहा था कि मेरी ना आफ्टर I installed Cloudflare, मतलब एसएसएल मैंने लिया, कुछ कुछ जो साइट्स हैं वो एचटीटीपी हो रही थी, कुछ कुछ एचटीटीपीएस हो रही थी। सो उससे क्या हो रहा है कि वो कहीं पे पैडलॉक आ रहा है, कहीं पे वो आई जो लिखा हुआ आता है वो आ रहा था। तो मैंने वही इंटरनेट पे देखा सोल्यूशन। तो ये जो प्लगइन है रियली सिंपल एसएसएल, इसने पूरा, अब मुझे नहीं पता इसने क्या क्या किया पी बैकएंड में, लेकिन हाँ अब जो है साइट पूरा एसएसएल हो चुका है। <laughs> अगला अगला बहुत ज़रूरी है एक्चुअली, क्योंकि रीडायरेक्शन की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर हम रीडायरेक्ट ना करें तो उससे ना एसईओ पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है। डायरेक्शन बेसिकली क्या हुआ कि मैंने एक साइट बनाई, मान लो मैंने एक ब्लॉग पोस्ट लिखा, लेकिन मैंने कुछ टाइम बाद क्या किया कि वो ब्लॉग पोस्ट का परमालिंक चेंज कर दिया। तो अब लेकिन वो जो लिंक है वो इंटरनेट पे हमेशा के लिए रह जाएगी, तो कोई भी अगर उस पर जाता है उसे दिखेगा 404 एरर नॉट फाउंड, है ना। तो हम नहीं चाहते किसी भी यूजर को ऐसा दिखे, तो मैंने क्या कर रहा, उसको रीडायरेक्ट कर दिया उसके नए ब्लॉग पोस्ट पे। तो उससे यूजर को भी वहां पे आना हो गया एंड गूगल भी समझेगा कि हाँ ये काम की चीज़ है, तो इसको हम लोग प्रमोट कर सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो गूगल जो है आ, क्या बोलते हैं, एक नेगेटिव इफेक्ट डालता है आपके साइट पे। सो रीडायरेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो अगला प्लगइन है हमारा simple author box. Author box basically किसी भी आप ब्लॉग पोस्ट के नीचे देखते होगे कि उस ऑथर के बारे में लिखा होता है। सो वो ज़रूरी है क्योंकि आ, मेरे साइट पे अलग अलग लोग लिखते हैं, सो मैं कोई भी एक नहीं कर सकता फिक्स, सो सबका अलग अलग मैं ऑथर बॉक्स बना के वहाँ डालता हूँ। अगला है स्मुश। स्मुश बेसिकली मैंने इसी वाले वीडियो में बात की थी जो कुछ देर पहले आई थी आई बटन में, कि आपको ना अपने फ़ोटोज़ को ऑप्टिमाइज़ करने हैं क्योंकि ज़्यादा वो लोड लेंगे एंड उससे जो है आपकी साइट की स्पीड भी बहुत कम हो जाएगी। सो स्मुश के थ्रू मैं क्या करता हूँ, अपने इमेजेस की ना आ, अपने इमेजेस को डाउन साइज करता हूँ, क्वालिटी सेम रहती है, बस उनका क्या कह सकते हो आप साइज छोटा हो जाता है। सो स्मुश आपको भी इंस्टॉल करना चाहिए। अगला प्लगइन है अप ड्राफ्ट प्लस। ये बेसिकली बैकअप के लिए और रिस्टोरेशन के लिए काम आता है। सो जेट पैक का प्रीमियम वर्जन क्यों लूँ जब यहाँ पे फ्री में अवेलेबल है तो। सो इनमें से किसी पे आपको अगर लेकिन फिर भी चाहिए आ, कि मैं इनके बारे में डीप में बात करूँ, अगर आपको इंटरेस्टिंग लगा तो मुझे बताओ कमेंट्स में, मैं बना दूंगा। सो अपड्राफ्ट यस मैं बैकअप के लिए इस्तेमाल करता हूँ एंड यस योस्ट एसईओ तो हर किसी के इसमें होता ही है। सो योस्ट एसईओ का जो एकदम बेसिक वाला वर्जन है, कोई प्रीमियम वर्जन नहीं है।
इसी में सारे काम हो जाते हैं। दो यहाँ पे एक वीडियो आ रही होगी जहाँ पे मैंने बताया था कि योस्ट एसईओ का इस्तेमाल करके कैसे आप एसईओ कर सकते हैं, या फिर एक और वीडियो आ रही होगी जहाँ पे हमने बहुत सारे अलग-अलग तरीकों के बारे में बात की थी कैसे आप ऑफ पेज एसईओ कर सकते हैं। एंड यही था यार मेरा <laughs> डैशबोर्ड का टूर, एंड I hope आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी। किसी भी चीज़ के बारे में आपको डाउट हो, कोई सुझाव हो, मुझे कमेंट्स में बताओ। ये वीडियो पसंद आए इसको लाइक कर देना एंड सब्सक्राइब भी कर दो अगर ऐसी चीज़ों के बारे में आपको इंटरेस्ट है तो। एंड मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।